सो यार hey guys, welcome in learningagri. दोस्तों आज हम हार्टिकल्चर के fruit and vegetable preservation बोले तो फल एवं सब्जी परिरक्षण से संबंधित मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे, जो कि आने वाले competition exam D H O, F C I, B H U, UPCATET, M S C A G, B S C A G आदि entrance exam के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो फर्स्ट बात करें, केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी स्थापना सन 1950 में की गई थी। नेक्स्ट बोले तो भारत सरकार ने खाद्य परिरक्षण व्यवसाय विकास संस्थान की स्थापना कब की थी? तो इसका आंसर है 1958 में। नेक्स्ट है खाद्य एवं पोषण बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? तो इसकी जो स्थापना की गई थी 1973 में। नेक्स्ट बात करें खाद्य पदार्थों को परिरक्षित करने की विधि सर्वप्रथम किसने खोजी थी? तो इसको जो खोज किया था निकोलस एपर्ट ने 1810 में किया था। नेक्स्ट बात करें केचप में कुल विलेय ठोस यानी T S S total solid solid पदार्थ पाया जाता है, तो ये जो पाया जाता है 25% पाया जाता है। नेक्स्ट है सॉस में कुल विलेय ठोस से पदार्थ पाया जाता है, तो सॉस में जो कुल विलेय ठोस पदार्थ पाया जाता है 16% पाया जाता है। नेक्स्ट बात करें कार्डियल में कुल विलेय ठोस पदार्थ पाया जाता है, तो कार्डियल में 35% पाया जाता है। नेक्स्ट है भारत सरकार द्वारा फूड प्रोडक्ट ऑर्डर कब पास किया जाता था? तो इसका करेक्ट आंसर है सन 1955 में। नेक्स्ट है भारत के किस राज्य में एशिया का सबसे बड़ा फल प्रोसेसिंग कारखाना स्थापित किया गया? तो ये जो हिमाचल प्रदेश में किया गया है। नेक्स्ट है केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी अनुसंधान संस्थान किस राज्य में स्थित है? तो ये जो है मैसूर यानी कर्नाटक में स्थित है। नेक्स्ट बात करें तो खाद्य प्रसंस्करण के जनक हैं, तो खाद्य प्रसंस्करण के जो जनक हैं निकोलस एपर्ट, जो कि 1892 में खोज किया था। नेक्स्ट है बीपिंग जेली या जेली का रोना क्या कारण है? तो ये है शर्करा की अधिकता या अम्ल की अधिकता, अपरिपक्व जिलेटिन आदि। नेक्स्ट है सीरे में एसिटिक अम्ल की मात्रा होती है, तो सीरो सीरे में जो एसिटिक अम्ल की मात्रा होती है टू टू थ्री परसेंट होती है। नेक्स्ट है भारत में कुल फलों एवं सब्जियों के उत्पादन में कितने परसेंट कितने प्रतिशत प्रसंस्करण किया जाता है? तो ये फोर परसेंट किया जाता है। नेक्स्ट है लाई पीलिंग हेतु किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? तो इसमें जो है कास्टिक सोडा का प्रयोग किया जाता है, जो कि टू परसेंट प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है फलों में पैक्टिन की मात्रा ज्ञात करने हेतु किस यंत्र का प्रयोग करते हैं? तो पैक्टिन की मात्रा ज्ञात करने के लिए जेल मीटर का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है ब्लांचिंग क्रिया की जाती है, तो ब्लांचिंग क्रिया जो है सब्जियों में की, की जाती है। दोस्तों अगर ब्लांचिंग की बात करें तो ब्लांचिंग को हिंदी में विवरणीकरण भी बोलते हैं। ब्लांचिंग जो होता है, जैसे फल एवं सब्जियों को डिब्बों में भरने से पूर्व खौलते पानी में दो से पाँच मिनट तक उबालते हैं और उबालने के तुरंत बाद ठंडा करने की ही प्रक्रिया को ब्लांचिंग बोलते हैं। दूसरा एक बोलते हैं फूल गोभी में फूलों को काला होने से बचाने के लिए उस पर फूल गोभी के पत्तों को, पत्तों से फूल गोभी को ढकना ही ये ब्लांचिंग कहलाता है। नेक्स्ट बात करें, अम्लीय खाद्य पदार्थों में उपस्थित जीवाणु किस तापक्रम पर निष्क्रियशील रहते हैं? तो ये हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर निष्क्रियशील रहते हैं। नेक्स्ट है, जेली का उपयुक्त पीएच मान होता है। तो जेली का जो उपयुक्त पीएच मान होता है 3.2 टू 3.4 होता है। नेक्स्ट है, चीनी की सांद्रता ज्ञात करने हेतु कौन सा यंत्र प्रयोग किया जाता है? तो चीनी की सांद्रता ज्ञात करने के लिए रिफ्रैक्टोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट बात करें, ब्रिक्स हाइड्रोमीटर की रीडिंग होती है। तो जो ब्रिक्स हाइड्रोमीटर की रीडिंग होती है जीरो से थर्टी होती है। नेक्स्ट बात करें, चटनी बनाने में कुल ठोस पदार्थ होना चाहिए। तो चटनी बनाने के लिए जो कुल ठोस पदार्थ होना चाहिए सिक्सटी एट परसेंट होना चाहिए। नेक्स्ट है, जेली बनाने में कितना प्रतिशत पैक्टिन होनी चाहिए? तो जेली के लिए one point one percent pectin होना चाहिए। बात करें जेली की, तो जेली जो है अमरूद से बनाया जाता है। नेक्स्ट है, ब्राइन घोल में नमक की प्रतिशतता ज्ञात करने हेतु किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो इसके लिए जो है सेलोमीटर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, कैंडी बनाने हेतु चीनी की सांद्रता होनी चाहिए। तो कैंडी बनाने हेतु चीनी की जो सांद्रता होनी चाहिए नब्बे से पंचानवे प्रतिशत। नेक्स्ट है, जेली में अम्ल का प्रतिशत होना चाहिए। तो जेली में जो अम्ल का प्रतिशत होना चाहिए जीरो पॉइंट फाइव से वन प्रतिशत होना चाहिए। नेक्स्ट है, समुद्र तल पर जेली का अंतिम बिंदु होगा। तो समुद्र तल तट तल पर जो जेली का अंतिम बिंदु होगा एक सौ पाँच पॉइंट पाँच सेल्सियस होगा। नेक्स्ट है, जेली बनाने हेतु चीनी की सांद्रता होनी चाहिए। तो जेली बनाने हेतु जो चीनी की सांद्रता होनी चाहिए सिक्सटी फाइव प्रतिशत होनी चाहिए। नेक्स्ट है, जेली में पानी की उपयुक्त मात्रा होनी चाहिए। तो जेली में जो पानी की उपयुक्त मात्रा होनी चाहिए वो thirty three to thirty eight प्रतिशत होना चाहिए। नेक्स्ट है, डिब्बों को पूर्णतः भरने से पूर्व वायु निकालना कहलाता है। तो ये जो है एग्जॉस्टिंग कहलाता है। नेक्स्ट है, हल्के रंग वाले पेय पदार्थों में किस परिरक्षी पदार्थ का प्रयोग किया जाता है? तो इस इसमें जो प्रयोग किया जाता है पोटेशियम मेटाबाइसल्फेट का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, टमाटर पूरी में परिरक्षी रसायन बेंजोइक अम्ल की अनुमेय सीमा है। तो इसकी जो सीमा होती है 315 ppm होता है।
नेक्स्ट है, टमाटर केचप में प्रयोग होने वाला रसायन का नाम बताइए। तो इसमें टमाटर केचप के रूप में जो रसायन का प्रयोग किया जाता है वो सोडियम बेंजोएट होता है। नेक्स्ट है, खाद्य एवं सब्जी प्रसंस्करण उद्योग की स्थापना कब की गई थी? तो जो इसकी स्थापना की गई थी 1945 में, जो कि रोम में किया गया था। नेक्स्ट है, फल तथा सब्जी प्रसंस्करण उद्योग की स्थापना कब की गई थी? तो फल तथा सब्जी प्रसंस्करण उद्योग की जो स्थापना की गई थी फर्स्ट जनवरी 1993 को किया गया था। नेक्स्ट है, कार्डियल बनाने के लिए कुल ठोस पदार्थ एवं सल्फर डाइऑक्साइड की कितनी मात्रा होनी चाहिए? तो इसके लिए जो होनी चाहिए थर्टी प्रतिशत एवं three hundred fifteen P P M. Next है, खाद्य एवं न्यूट्रिशन बोर्ड की स्थापना कब की, कब हुई थी? तो खाद्य एवं न्यूट्रिशन बोर्ड की जो स्थापना की गई थी 1973 में की गई थी। नेक्स्ट है, भारत में प्रथम फल एवं सब्जी प्रसंस्करण कारखाना कहाँ, कब एवं कहाँ स्थापित किया गया था? तो ये जो किया गया था मैसूर में, यानी कर्नाटक में उन्नीस सौ अड़सठ में। नेक्स्ट है, नेक्टर बनाने के लिए 20% जूस के लिए टीएसएस एवं अम्ल की मात्रा होनी चाहिए। तो बात करें टीएसएस की मात्रा 15% एवं अम्ल की मात्रा 0.3%। नेक्स्ट है, साग भाजियों की डिब्बाबंदी की जाती है। तो साग भाजियों की जो डिब्बाबंदी की जाती है ब्राइन में की जाती है। नेक्स्ट है, फ्लेंजर का प्रयोग किया जाता है। तो फ्लेंजर जो कि स्क्वेश बोतल बंद करने में फ्लेंजर का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, जेली बनाने के लिए कौन सा फल सर्वाधिक उपयुक्त होता है? तो जेली के लिए सर्वाधिक उपयुक्त फल होता है अमरूद होता है। बात करें जैम की, तो जैम के लिए सर्वाधिक उपयुक्त फल होता है सेब होता है। नेक्स्ट है, फलों के रस परिरक्षण के लिए सोडियम बेंजोए, बेंजोएट किस सांद्रण अनुपात में मिलाया जाता है? तो सो, सोडियम बेंजोएट जो मिलाया जाता है zero point zero six to zero point one zero प्रतिशत मिलाया जाता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय बागवानी बोर्ड यानी ये N H B national horticulture board की स्थापना कब व कहाँ की गई थी? तो एन एच बी की जो स्थापना की गई थी 1984 में हरियाणा के गुड़गांव में किया गया था। नेक्स्ट है, कृषि एवं संसाधित खाद्य उत्पाद निर्यात अधिकरण या एपीडा कब से क्रियाशील हो गया था? तो ये जो है 12 अगस्त 1986 से क्रियाशील हो गया था। नेक्स्ट है, जिन फलों का रंगीन पदार्थ पानी में अघुलनशील रहता है जैसे अनानास, खुबानी, ग्रेपफ्रूट आदि को किस प्रकार के डिब्बों में भरा जाता है? तो इसको आर इनेमल डिब्बों में रखा जाता है। नेक्स्ट है, जिन फलों में, जिन फलों का रंगीन पदार्थ पानी में घुलनशील होता है उन्हें किस प्रकार के डिब्बों में भरा जाता है? तो इसको जो है सी इनेमल यानी कॉर्न इनेमल में रखा जाता है।
नेक्स्ट और लास्ट है, भारत में स्वीकृत प्राप्त कितने प्रमुख परिरक्षक हैं? तो ये जो है सोडियम बेंजोएट, पोटेशियम मेटाबाई सल्फाइट यानी दो हैं। दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब शेयर कीजिए। Thank you for watching this video. दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां से जुड़ सकते हैं।